विकी अंकिता से अपनी शादी को मानते है एक गुड इन्वेस्टमेंट इशा ने मनारा और सना के सामने विकी का खोला काला रास इशा मालवय को अब दीरे दीरे समझ आ गया है कि विकी क्या कोच कर रहे हैं घरवालों के साथ मिलकर और अब ऐसे मैं विकी के जहासे में नहीं आना चाहती इशा और इशा को विकी ने जो बात बताई थी अब वो बात वो मनारा और सना को बता रहे हैं कि जब मैंने विकी से लोगों से मिला जिसमें मेरे 4-5 mutual friends जहां पर अंकिता के friend और मेरे friend mutual थे हमारी मुलाकात हुई और अब यहां से बहुती businessman वाली एक vibe आने लगी विकी की बातों से इशा ने बताया कि विकी को अंकिता से प्यार नहीं है उन्होंने सिर्फ एक investment के लिए एक पहचान अपनी खड़ी करने के लिए सिर्फ अंकिता से शादी की है जिस तरह से ईशा ने खुलासा किया है उस पर आप कितने सहमत है हमें अपनी राई कोमेंट सेक्षिन में जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोलें